आज का हमारा टॉपिक एक्सपोनेंट है और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। चलिए हाउ टू सोल्व एक्सपोनेंट, ये टॉपिक बहुत इजी है।
का टॉपिक है शुरू करते हैं।
तो इसमें देखो हम एग्जांपल लेते हैं nine exponent three by two, अभी nine exponent three by two, अभी एक्सपोनेंट है ना उसके डिनोमीटर में क्या है, टू दिया हुआ है। देखो हम मैं दिखाता हूँ कि एक्सपोनेंट के जो डिनोमीटर में टू दिखा हुआ है, तो जो डिनोमीटर को आपको कैंसलेशन करना है तो नाइन है ना, नाइन नंबर जो base, base को इस तरह से लिखना है जिसमें एक्सपोनेंट उसका टू आए, ओके, ताकि टू टू कैंसिल हो सके। तो हम नाइन को हम किस तरह से लिख सकते हैं, थ्री स्क्वायर लिख सकते हैं, थ्री स्क्वायर, ओके, और थ्री बाई टू इस तरह से लिख सकते हैं। अभी देखो ये टू टू कैंसिल हो जाएगा क्योंकि एक टू न्यूमरेटर में है, एक टू, एक टू डिनोमीटर में है, तो न्यूमरेटर और डिनोमीटर कैंसिल हो सकता है। तो क्या मिला हमको, थ्री क्यूब मिला। हो, अभी क्या मिलेगा, थ्री क्यूब, थ्री क्यूब यानी ट्वेंटी सेवन, ओके, थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन होता है। देखो ट्वेंटी सेवन आंसर आ गया, ओके, तो ये ट्वेंटी सेवन आंसर आ गया। अनदर एग्जाम्पल, अभी देखो थर्टी टू है, ओके, और ये टू बाई फाइव है। अभी एक्सपोनेंट का डिनोमीटर क्या है, देखो एक्सपोनेंट का डिनोमीटर है वो यहाँ पे फाइव दिया हुआ है, ओके, तो आपको थर्टी टू में उसमें थर्टी टू को इस तरह से कन्वर्ट करना है कि जिसमें base कोई भी हो पर एक्सपोनेंट फाइव आना चाहिए। तो हम इस तरह से लिख सकते हैं, अगर टू को फाइव टाइम्स किया तो थर्टी टू होता है, ओके, बाद में टू बाई फाइव, ओके, अभी देखो कैंसलेशन होगा तो फाइव फाइव कैंसिल, तो क्या मिला आपको टू स्क्वायर, टू स्क्वायर क्या होगा फोर, तो हम सेकेंड का आंसर फोर आया। देखो ये बहुत इजी मेथड है। अभी नेक्स्ट है, अभी सिक्सटीन थ्री बाई फोर, अभी सिक्सटीन थ्री बाई फोर, अभी देखो base क्या है सिक्सटीन है, ओके, अभी एक्सपोनेंट का डिनोमीटर क्या दिया हुआ है फोर, तो आपको एक्सपोनेंट का डिनोमीटर फोर दिया हुआ है, तो सिक्सटीन को इस तरह से कन्वर्ट करना है कि एक्सपोनेंट फोर आए, ओके, तो अभी देखो फोर है, ओके, सॉरी अभी टू, टू एक्सपोनेंट फोर करो तो सिक्सटीन आता है, टू एक्सपोनेंट टू को फोर टाइम्स करो तो सिक्सटीन आएगा, और ये थ्री बाई फोर, ओके, अभी कैंसलेशन डिनोमीटर और न्यूमरेटर, तो क्या आएगा टू क्यूब आएगा, टू क्यूब क्या होता है एट, तो आंसर क्या आया एट आया। देखो इधर पे एट आंसर आया।
बाद में अभी और एक एग्जांपल है जिसमें देखो थोड़ा ट्विस्टेड है, वन टू फाइव एक्सपोनेंट माइनस में दिया हुआ है। अगर एक्सपोनेंट माइनस में दिया हुआ है तो ये क्या होगा, ये जो base होगा वो डिनोमिनेटर में चला जाएगा, तो ये क्या होगा one upon one two five exponent one by three. अभी देखो एक्सपोनेंट जो है उसके डिनोमिनेटर में क्या दिया हुआ है, थ्री दिया हुआ है। यहाँ पे देख रहे हो कि एक्सपोनेंट के डिनोमिनेटर में थ्री दिया हुआ है, तो वन टू फाइव को इस तरह से कन्वर्ट करना है कि एक्सपोनेंट क्या आना चाहिए, थ्री आना चाहिए, base कोई भी हो। तो one upon five cube, okay अच्छी तरह से हम लिखते हैं फाइव क्यूब और वन बाई थ्री, ओके बाद में कैंसलेशन होगा, थ्री थ्री कैंसल, तो क्या होगा वन अपॉन फाइव, ओके तो वन अपॉन फाइव आंसर आया। देखते हैं तो इधर पे देखो वन अपॉन फाइव आंसर आ गया है। बाद में नेक्स्ट, अगर आपको ऐसा दिया हुआ है, अभी ये सिंप्लीफिकेशन में क्या करना है ये देखो, तो इसमें base सेम है, अगर base सेम है तो उन दोनों के बीच में मल्टीप्लिकेशन है। सपोज कि कोई ए इंटू ए और base सेम है और एक्सपोनेंट अलग है, देखो एक्सपोनेंट अलग है और इन दोनों के बीच में मल्टीप्लिकेशन होता है ना, तो base एज इट इज रहेगा और एक्सपोनेंट का क्या हो जाएगा, एडिशन हो जाएगा। ओके, तो इसी प्रकार हम एक्सपोनेंट का एडिशन होगा यहाँ पे, तो हम देखते हैं इधर पे। अभी देखो ये यहाँ पे base एज इट इज रहा और एक्सपोनेंट का क्या हो गया, एडिशन हो गया। यहाँ पे आप देख सकते हो कि अभी देखो इस तरह से हुआ है two, two by three plus one by five. Okay, इसमें ये फर्स्ट क्वेश्चन है, उसमें base सेम है तो एक्सपोनेंट का एडिशन हुआ। अभी एलसीएम लिया तो ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हुआ, तो फाइव टू ज़ा टेन, थ्री वन ज़ा थ्री, तो इस तरह से होता है इधर पे कि टू टेन प्लस थ्री और नीचे फिफ्टीन, डिनोमिनेटर में फिफ्टीन आएगा, फिफ्टीन आएगा क्योंकि एलसीएम फिफ्टीन है। तो अभी देखो टेन प्लस थ्री क्या होगा, थर्टीन, तो two exponent thirteen upon fifteen. Okay, तो अभी देखते हैं, ये देखो ये आ गया। ओके, इसमें आपको क्या देखना है, base सेम है, दोनों के बीच में मल्टीप्लिकेशन है, तो ये रूल्स लगेगा। अभी ये देखो यहाँ पे डबल एक्सपोनेंट है, ओके, वो सेवन और थ्री दोनों एक्सपोनेंट है, तो हम इसको कैसे सोल्व करेंगे। तो अभी देखो ये जो ये वन अपॉन थ्री क्यूब है, ओके, और सेवन पूरे ब्रैकेट को सेवन एक्सपोनेंट है। अभी ये डिनोमीटर में न्यूमरेटर में जाएगा तो एक्सपोनेंट की साइन चेंज हो जाएगी, तो क्या होगा माइनस थ्री हो जाएगा प्लस थ्री में से, और कंप्लीट ब्रैकेट को seven exponent as it is. अभी दो डबल एक्सपोनेंट दिया हुआ है, इन दोनों के बीच में क्या है, मल्टीप्लिकेशन होगा। ओके, डबल एक्सपोनेंट होता है उसका मल्टीप्लिकेशन होता है, तो क्या होगा, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और पॉजिटिव इंटू नेगेटिव नेगेटिव, तो क्या होगा, थ्री माइनस ट्वेंटी वन आएगा। ओके, देखते हैं यहाँ पे देखो आ गया। इसी प्रकार अभी यहाँ पे देखो डिवाइड में है। ओके, डिवाइड में क्या होता है, base सेम है, एक्सपोनेंट अलग है। ओके, base सेम है, एक्सपोनेंट अलग है, और डिवीजन में होता है ना तो एक्सपोनेंट का क्या होगा, सब्ट्रैक्शन होगा, यानी क्या होगा कि eleven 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 one by two minus one by four. Okay, subtraction होगा। बाद में एलसीएम लेके आपको सब्ट्रैक्शन करना है, तो अभी एलसीएम एट आए, फोर आएगा एलसीएम, तो इलेवन, तो इसको टू से मल्टीप्लाई करना होगा, ऊपर भी टू से करना होगा, तो क्या आएगा, two minus one divide four, two minus one क्या होगा, वन, तो eleven one, two minus one one, one upon four, तो eleven exponent one upon four आएगा। देखो इधर पे आ गया है, इधर पे। ओके, बाद में नेक्स्ट है, अगर ऐसा भी अगर आ गया कि सपोज कि base अलग है और एक्सपोनेंट सेम है, उल्टा है, base यहाँ पे, base जो है यहाँ पे, यहाँ पे base अलग है और एक्सपोनेंट सेम है, तो अभी कैसा करना है, तो आपको एक्सपोनेंट कॉमन ले लेना है और base का मल्टीप्लिकेशन करना है, यानी सेवन इंटू एट क्या होगा, फिफ्टी सिक्स होगा, और एक्सपोनेंट कॉमन ले लो तो फिफ्टी सिक्स वन बाई टू आएगा। देखो इधर पे आंसर आ गया fifty six one by two, exponent one by two. Okay, thank you for watching my video.
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरी चैनल jaymin's Education को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को दबाइए।